नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPAS 186 के चैप्टर नंबर 5 की चर्चा करेंगे। इससे पहले चार चैप्टर के वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हैं। यदि आपने उन लेक्चरों को नहीं सुना है तो सबसे पहले उन लेक्चरों को जरूर सुनिएगा ताकि इस चैप्टर को समझने में आपके लिए आसानी हो। इसके साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल से जरूर जुड़िए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज जो हमारा चैप्टर है वो हमें ये बताएगा कि जब एक व्यक्ति किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कार्य कर रहा है तो उसमें time management का क्या महत्व है, और अगर time management को लेकर कोई व्यक्ति नहीं चल रहा तो उसके कार्य करने के तरीके पर क्या प्रभाव पड़ता है। सबसे पहले चैप्टर की एक प्रस्तावना दी गई है और प्रस्तावना कुल मिलाकर हमें यह बताती है कि हम आगे चैप्टर में क्या पढ़ेंगे। यानी कि देखिए, मुद्दा ये उठता है कि आज लोगों के अंदर बहुत बड़ी समस्या ये है कि वो टाइम का मिसयूज़ कर रहे हैं, टाइम को गलत तरीके से यूज़ कर रहे हैं। परिणाम ये हो रहा है कि वो अपने कार्य को उतने इफेक्टिव रूप से नहीं कर पाते हैं जितने इफेक्टिव रूप से वो कार्य होना चाहिए था। इसके साथ साथ इस चीज़ का प्रभाव ना उन लोगों पर भी नहीं पड़ता है, इसके साथ साथ उन लोगों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है जो उनसे जुड़े होते हैं। जैसे आप देखते हो सरकारी कार्यालयों में काम जो है देरी से होता है, इसका परिणाम आम जनता पर पड़ता है। इसी चीज़ को बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ इस चैप्टर में हमें बताया जाएगा। तो जब हम बात करते हैं टाइम के मिसयूज की, यानी कि दोषपूर्ण समय प्रबंधन की, तो उसकी कुछ अवधारणाएं हैं, कुछ धारणाएं हैं, कुछ सोच हैं। तो हम सबसे पहले उन्हीं चीज़ों को समझेंगे कि जो व्यक्ति समय के मूल्य को कम समझते हैं या समय को महत्व नहीं देते हैं या time management नहीं करते हैं, उससे हमारे कार्य जीवन पर किस प्रकार से असंतुलन पैदा होता है। तो देखो, विश्व में दो टाइप के देश हैं, एक विकसित देश हैं और एक विकासशील देश हैं। इसी टाइप से, इसी प्रकार से दो प्रकार के लोग हैं, एक अमीर लोग भी हैं और एक गरीब लोग भी हैं। तो ये जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और ये जो अनडेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, यानी कि विकसित देश हैं और जो ये विकासशील देश हैं, इनके बीच में सबसे बड़ा पता है अंतर क्या है? वो अंतर ये है कि जो विकसित देश है ना, यहाँ पर time management को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, जबकि जो ये विकासशील देश है ना, यहाँ पर time management को उतना महत्व नहीं दिया जाता जितना दिया जाना चाहिए। तो इसलिए विकसित देश हमेशा क्या हो गए, विकसित ही होते गए, अमीर पे अमीर होते गए। ठीक यही कंडीशन ना अमीर और गरीबों पर लागू होती है। जो अमीर लोग होते हैं ना, ये टाइम का मैनेजमेंट करके चलते हैं, इन्हें पता होता है इतने बजे मुझे ये काम करना है, इतने बजे मुझे ये काम करना है। ये डेली के रूटीन लिस्ट सेट करके चलते हैं। इनकी डेली मीटिंग्स होती हैं, डेली अपॉइंटमेंट्स होते हैं। देखो आप बड़े-बड़े जो लोग होते हैं उनसे अपॉइंटमेंट लेकर ही मिला जा सकता है। लेकिन अब देखो जो निर्धन लोग हैं, गरीब लोग हैं, जिन्हें ज़्यादा चीज़ें नहीं पता है, इनकी समस्या पता है क्या है? ये टाइम का मिसयूज़ करते हैं। इनका जीवन पता है क्या है? इनका जीवन जा रहा है पबजी में, इनका जीवन पता है किसी कंचे खेलने में चला जा रहा है। बहुत लंबा टाइम पीरियड ये इसी में बिता दे रहे हैं, परिणाम तो गरीब पे गरीब ही बने रहते हैं। तो संसाधनों के रूप में समय का कम मूल्य है, यानी कि आपके पास जो रिसोर्सेज हैं उसमें आप टाइम का यूज़ कैसे कर रहे हो। तो विकसित देश टाइम का अच्छा यूज़ कर रहे हैं, अपने रिसोर्सेज का अच्छे से अच्छा यूज़ कर रहे हैं, अपने संसाधनों का अच्छे से अच्छा यूज़ कर रहे हैं, इसलिए वो विकसित हो जा रहे हैं। और जो अल्पविकसित देश हैं वो नहीं कर रहे हैं, तो इसकी वजह से दिक्कत है। विकसित देशों की बात करोगे तो वहाँ का समाज जागरूक है, हमारे यहाँ का समाज जागरूक नहीं है।
हमारे यहाँ का जो समाज है या विकासशील देशों की बात करोगे या अल्प विकसित देशों की बात करोगे तो वहाँ पे पता क्या है, समय प्रबंधन के लिए लोगों के लिए क्या है, लापरवाही है। ज़्यादातर लोग शिक्षा के क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके लिए क्या है, अवेयर नहीं है। हमारे यहाँ आज भी लोग पता है एक वर्ड यूज़ करते हैं, टाइम वेस्ट हो रहा है, लेकिन वो कभी ये वर्ड यूज़ नहीं करते कि हमें टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए। यानी कि कई बार हम कहीं, जैसे बच्चे अब क्लास ले रहे हैं, हम सब पढ़ रहे हैं, तो पता है क्या होता है, एग्जाम से पहले हम बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहते। बताऊँ कि हम सोचते हैं अरे चल पढ़ लेंगे, टाइम वेस्ट हो रहा है। लेकिन अगर हम पहले से पढ़ें तो ये क्या है, टाइम इन्वेस्ट है। जबकि हम फ़ोन को 24 घंटे में से सोलह घंटे लगभग लगभग फ़ोन के आसपास बिता रहे हैं, बट फिर भी हम पढ़ नहीं रहे हैं क्योंकि हमें लग रहा है टाइम वेस्ट हो रहा है। नहीं, टाइम इन्वेस्ट करना सीखो आप, क्योंकि इन्वेस्टमेंट हमेशा प्रॉफिट देती है। विकासशील देशों में बात करोगे तो समय के प्रति लोगों का रवैया अलग अलग है। लोग समय को बेमतलब में फिजूल खर्च करते हैं, जिसे हम समय अपव्यय कहते हैं। समय के पाबंद नहीं हैं, वचन निभाते नहीं हैं, समय प्रबंधन के सामान्य रूप से नहीं चलते हैं। भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी ने एक बार पता है क्या कहा था? तो कलाम जी ने एक बार ये कहा था, भारतीय नागरिकों को आलस्य से छोड़ देना चाहिए और मेहनती बनना चाहिए। जिस दिन भारत के सभी लोग मेहनती बन जाएंगे ना, समय का उपयोग करना सीख जाएंगे, तो भारत विश्व की एक बड़ी महाशक्ति बन जाएगा। तो टाइम के जो मिसयूज की पहली अवधारणा है वो क्या करती है, विश्व को दो भागों में बांटती है, एक विकसित और एक विकासशील देशों के बीच में। दूसरी हेडिंग है नैतिक निहितार्थ। देखो नैतिकता क्या है, एथिक्स ये कहती है कि जिस व्यक्ति को जो काम दिया जाए उसे वो काम पूरी तरीके से करना चाहिए, वो भी ईमानदारी के साथ और टाइम पीरियड के तहत, एक समय की सीमा के तहत। अब भारत में जो है, जो बड़े-बड़े प्रशासनिक निर्णय लिए जाते हैं, जो बड़े-बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव निर्णय लिए जाते हैं, ये सिविल सेवकों के द्वारा लिए जाते हैं, बड़े-बड़े अफसरों के द्वारा लिए जाते हैं, आईएएस अफसरों के द्वारा लिए जाते हैं। अब देखो इसी जैसे कि भारत में जन्म प्रमाण पत्र बनवाना है आपको, डेथ सर्टिफिकेट बनवानी है आपको, कास्ट सर्टिफिकेट बनवानी है, या आपको कोई बिजनेस शुरू करना है उसके लिए लाइसेंस लेना है आपको, या घर निर्माण करना है उसके लिए आपको अनुमति लेनी है, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के लिए मान लो आपको लाइसेंस लेना है, या फिर किसी भी कार्य के लिए आपको सरकार से अनुमति लेनी है। तो इसके लिए पता है क्या होगा, आपको जानबूझकर देरी करवाई जाएगी। रीज़न, ताकि आप उन्हें कुछ पैसा दो। अगर आपको काम जल्दी करवाना है कुछ पैसा दो। परिणाम क्या होता है, इससे उच्च स्तर का भ्रष्टाचार होता है। काम करवाने के लिए घूस दी जाती है, न केवल रिश्वत दी जाती है बल्कि बड़े पैमाने पर रिश्वत देने वाले और रिश्वत लेने वाले दोनों इसमें शामिल हो जाते हैं। परिणाम ये होता है कि बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार होता है और देश के सरकारी सिस्टम पर इसका बहुत विनाशकारी प्रभाव पड़ता है। जो एम्प्लॉयज़ होते हैं वो निष्क्रिय हो जाते हैं। जब बंदा क्लियर करता है ना एग्जाम, तो उनके टीवी पर इंटरव्यू आते हैं, हाँ भैया इसने इतनी रैंक गेट करी, इतनी अच्छे से शपथ लेते हैं। जब इनसे इंटरव्यू में पूछा जाता है आप ये नौकरी करनी क्यों चाहते हो, तो पता है ये लोग क्या कहते हैं, देश की सेवा के लिए, समाज की सेवा के लिए। और जब ये कुर्सी पर बैठते हैं ना, पता नहीं इनकी बुद्धि कहाँ चली जाती है, तब ये जनता के लिए काम नहीं करना चाहते, तब ये समाज के लिए काम नहीं करना चाहते। तो जब एम्प्लॉयज़ ही भ्रष्ट है तो गवर्नमेंट तो भ्रष्ट होगी, क्योंकि गवर्नमेंट तो एम्प्लॉयज़ के दम पर चलती है। और अगर सारे एम्प्लॉयज़ ईमानदार हो जाएं तो गवर्नमेंट कभी भ्रष्टाचार कर ही नहीं पाएगी। सीबीआई अपने तरीके से काम करे, पुलिस अपने तरीके से काम करे, वकील अपने तरीके से काम करे, जज अपने, वकील बिक जाते हैं बताओ।
जज अपने तरीके से काम करे, डॉक्टर अपने तरीके से काम करे, टीचर अपने तरीके से काम करे, हर एक बंदा अपने अपने तरीके से काम करे और बिल्कुल ईमानदारी से, ना एक पैसा ले ना एक पैसा दे, तो गवर्नमेंट किससे करवा लेगी बताओ आप भ्रष्टाचार? गवर्नमेंट इंप्लॉयज़ के माध्यम से तो भ्रष्टाचार करवाती है, गवर्नमेंट नौकरशाहों के माध्यम से तो भ्रष्टाचार करवाती है, और वो नौकरशाह मना कर दे फिर क्या कर लोगे? सारे बंदे ईमानदार हो जाएं फिर क्या कर लोगे आप? तो भ्रष्टाचार ना एम्प्लॉयज़ की वजह से फैलता है, ना कि गवर्नमेंट की वजह से। अब देखो, तो ये जानबूझ के टाइम का मिसयूज़ करवाते हैं लोगों से, और लोगों के पास टाइम कम होता है इसीलिए वो उन्हें घूस देते हैं। इससे क्या होता है, ये यही चीज़ कहलाती है अनैतिकता। यही चीज़ कहलाती है कि एथिक्स का हम पूरी तरीके से प्रयोग नहीं कर रहे। आमतौर पर यह शिकायत रहती है आम जनता को कि सरकारी तंत्र में ना बहुत सारे दस्तावेज मांगते हैं, और वो दस्तावेज दे भी दो, वो फाइल्स दे भी दो, तो उनकी गति बहुत धीमी होती है। एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह भेजते रहते हैं। इसी को हम बोलते हैं लाल फीताशाही। समय पर निर्णय हो नहीं पाते, योजनाएं उतनी तरीके से लागू हो ही नहीं पाती हैं, क्षमताएं उतनी हो नहीं पाती हैं। इस परिणाम क्या रहता है, सम की समय की एक बहुत बड़ी बर्बादी होती है और धन की भी एक बहुत बड़ी क्या होती है, बर्बादी होती है, जिसकी वजह से जो गरीब देश हैं वो गरीब रह जाते हैं। तो जो टाइम के मिसयूज की मूल अवधारणाएं हैं वो पहला क्या है कि संसाधनों पे हम जो टाइम है ना वो कम इन्वेस्ट करते हैं, इसलिए विकासशील और विकसित देशों में अंतर बना हुआ है। दूसरा, लोगों की एथिक्स मर चुकी है, लोगों की जो नैतिकता है वो मर चुकी है, लोग अपने काम करने के कोड ऑफ कंडक्ट को भूल चुके हैं। तीसरा है कार्य जीवन में असंतुलन। कार्य जीवन में असंतुलन क्या है, तो देखो हर एक ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी कर्मचारी काम कर रहे हैं, इन कर्मचारियों के योगदान पर ही वो ऑर्गेनाइजेशन चल रही है, इन कर्मचारियों के काम पर ही वो संगठन चल रहा है। ऐसे में जितने भी कर्मचारी काम कर रहे हैं, इनकी क्षमता, इनका दृष्टिकोण, इनकी जो वफादारी है ऑर्गेनाइजेशन के प्रति, यही चीज़ ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ा रही है। लेकिन मुद्दा ये उठता है क्या ऑर्गेनाइजेशन अपने कर्मचारियों की खुशी के लिए कुछ कर रहा है? तो ऐसे में ऑर्गेनाइजेशन को अपने कर्मचारियों को उनके स्वास्थ्य के लिए, उनके परिवार के लिए, उनकी खुशी के लिए पर्याप्त समय देना चाहिए। अगर ये टाइम वो दे पा रहा है तो उनकी प्रेरणा बढ़ जाएगी। लेकिन ज़्यादातर संगठन क्या करते हैं, वो पर्याप्त समय देते नहीं हैं। ऐसे में व्यक्ति पता है क्या ज़्यादा काम करता है ऑफिसों में और उसकी जो पारिवारिक जीवन है वो ख़राब हो जाता है, उसे छुट्टियां नहीं मिल पाती हैं, छुट्टियों के दिन पर भी उससे काम करवाया जाता है। तो ये भी टाइम का दोषपूर्ण प्रबंधन है, क्योंकि जो टाइम जिस चीज़ के लिए बना है उस टाइम पे वही काम करना चाहिए। तो छुट्टी वाले दिन भी लोगों से काम करवाया जा रहा है, तो ये भी टाइम का दोषपूर्ण समय प्रबंधन है, जिसकी वजह से मनुष्य के अपर्याप्त स्वास्थ्य रहता है, थकान हो जाती है, मानसिक थकान हो जाती है, कर्मचारी पीड़ित हो जाता है और जो अपना हंड्रेड परसेंट दे सकता था वो हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाता है। तो दोषपूर्ण समय प्रबंधन की कितनी अवधारणाएं हैं? तो दोषपूर्ण समय प्रबंधन की तीन अवधारणाएं हैं भाई। पहला, संसाधनों के रूप में हम समय को कम मूल्य समझते हैं, टाइम इन्वेस्टमेंट करने की जगह टाइम वेस्ट की बात करते हैं हम, और लोगों की एथिक्स मर चुकी है, लाल फीताशाही है, गवर्नमेंट सेक्टर्स में जानबूझकर देरी की जाती है ताकि भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिले।
और जो कार्य जीवन है वो असंतुलित हो गया है। छुट्टी वाले दिन पर भी काम करवाया जा रहा है, जिसकी वजह से भी टाइम का जो मिसमैनेजमेंट बनता जा रहा है। अब आगे हम ये चैप्टर में ये पढ़ने वाले हैं कि जो वर्किंग प्लेस हैं, जो कार्य अभिविन्यास हैं, कार्य अभिविन्यास का मतलब ये होता है कि व्यक्ति कहाँ पर काम कर रहा है, तो जिस जगह पर वो काम कर रहा है उसे हम वर्किंग प्लेस कहते हैं। तो वर्किंग प्लेस पर देरी क्यों हो रही है, वर्किंग प्लेस में हम कैसे समझ सकते हैं कि वहाँ पर टाइम मिसमैनेजमेंट है? क्योंकि time management होगा तो ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ेगी, ऑफिस वर्क अच्छे से चलेंगे। लेकिन हाँ, ऐसी क्या चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से हम ये देखते हैं कि वर्किंग प्लेस पर चीज़ें तैयार ढंग से नहीं हो पाती। तो इनमें सबसे पहली चीज़ होती है टू डू लिस्ट। तो मैंने आपको टू डू लिस्ट के बारे में पिछले चैप्टर में पढ़ाया था ना कि टू डू लिस्ट का मतलब होता है कि पर डे हमारे जो काम होंगे उसे हम एक दिन पहले से सेट कर देंगे, लिस्ट बना लेंगे कि हमें इतने बजे इससे मिलना है, इतने बजे ये मीटिंग है, इतने बजे ये करना है, इतने बजे ये करना है। तो इसे क्या बोलते हैं, टू डू लिस्ट। दूसरी चीज़ होती है कार्यों की प्राथमिकता। कार्यों की प्राथमिकता का मतलब है कि देखो कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें हम टाल सकते हैं और कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें तुरंत करना होता है। तो टाइम की जो प्राइमरी नीड क्या है उस चीज़ पर ध्यान देना कार्य की प्राथमिकता कहलाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं गलत समय पर सही काम करते हैं और सही समय पर गलत काम करते हैं, और कुछ लोग होते हैं बहुत मेहनत करते हैं और जबकि उन्हें स्मार्ट वर्क करके भी प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये चार चीज़ें होती हैं एक वर्किंग प्लेस पर जो time management और टाइम के मिसयूज़ को बताती हैं। तो देखो भाई, हम खासतौर पर विकासशील देशों की बात की जाएगी और हम अपने देश की प्रकृति को भी देखेंगे। तो हम समस्या सबसे बड़ी बात पता है क्या है, टू डू लिस्ट तो तैयार हो जाती है ऑर्गेनाइजेशंस में, लेकिन टू डू लिस्ट पर वर्क नहीं होता है। यानी कि टाइम टेबल तो बना दिया जाता है, लेकिन ज़्यादातर ये देखा गया है कि टू डू लिस्ट पर काम नहीं होता है। तो ये भी टाइम का मिसमैनेजमेंट है। बंदा जाके कुर्सी तोड़ रहा है, कुर्सी पर बैठा हुआ है, लेकिन काम नहीं कर रहा है, लाइनें लगी हुई हैं। तो देखो पहली चीज़ ये है कि टू डू लिस्ट को तैयार करने में कोई भी नियमितता नहीं होती है, रेगुलरिटी नहीं होती है। वर्किंग प्लेस पर ज़्यादातर देख, देखा गया है, खासतौर पर गवर्नमेंट जो वर्किंग प्लेस है वहाँ पर, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है वहाँ पर, तो वहाँ पर टाइम का सबसे ज़्यादा मिसयूज़ किया जाता है। क्या होता है, टू डू लिस्ट तो तैयार होती है, बड़े बड़े बोर्ड तो लगे होते हैं, चार्ट तो लगे होते हैं, लेकिन रेगुलरिटी नहीं होती है। ये भी देखा गया है कि इसकी वजह से कार्य निष्पादन नहीं हो पाता। कार्य वहाँ पर अच्छे से हो पाता है जहाँ पर टू डू लिस्ट तैयार की जाती है, उसका पालन किया जाता है। लेकिन जहाँ पर टू डू लिस्ट का पालन नहीं किया जाएगा, टाइम टेबल को फॉलो नहीं किया जाएगा, तो वो बंदा अपना हंड्रेड परसेंट दे ही नहीं पाएगा। कई बार ये भी देखा गया है कुछ ऑर्गेनाइजेशंस में, कुछ संगठनों में कि टू डू लिस्ट बहुत बोझिल तरीके से तैयार की जाती है, उसमें बहुत सारे वर्क कर दिए जाते हैं और जबकि इतने सारे कार्य उतने टाइम में हो ही नहीं सकते। ये भी टाइम का मिसमैनेजमेंट है, ये भी टाइम का दोषपूर्ण तनाव है। यानी कि time management में हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि भैया इतने घंटे में सिर्फ इतना काम हो सकता है, और आप सोचो इतना सारा काम रख लो उतने घंटे में हो ना पाए तो आप भी तनाव में आ जाओगे, असंतुष्ट हो जाओगे। तो तनाव दूर करने का सबसे बड़ा कारण, सबसे बड़ा जो है तरीका वो यही है कि time management करके चलो, और हम टाइम मिसयूज़ करते हैं। तीसरी तरीका क्या है, तीसरी चीज़ टाइम मिसमैनेजमेंट के बारे में क्या बताइए कि कुछ लोग ना टू डू लिस्ट में जो प्राइमरी वर्क होते हैं, जो ज़रूरी काम होते हैं, उसका उल्लेख ही नहीं करते हैं।
केवल कुछ महत्वपूर्ण उच्च वाले कार्यों को रखे रखते हैं। इससे यह होता है कि दूसरे कार्य जो होने चाहिए वो होते हो ही नहीं पाते हैं, इसकी वजह से भी कार्य पूरी तरीके से नहीं हो पाता है। चौथी चीज़ यह है कि टू डू लिस्ट में किसी विशेष दिन किए जाने वाले कार्यों का उल्लेख होता है, लेकिन बाकी चीज़ों के लिए टाइम ही नहीं रखा जाता। अगली चीज़ ये होती है, कभी-कभी संगठनों में पता क्या होता है, बहुत बड़े-बड़े लक्ष्य रखे जाते हैं। ये रखा जाता है भाई आज हम ये करेंगे, आज हम वो करेंगे, लेकिन उन चीज़ों को लिस्टों में तैयार ही नहीं किया जाता, जिसकी वजह से क्या होता है, जो लिस्ट में चीज़ें लिखी हैं उस पर वर्क ही नहीं हो पाता। कई बार क्या होता है, कुछ लोग पर डे की टू डू लिस्ट तैयार करते हैं, कुछ लोग वीकली टू डू लिस्ट तैयार करते हैं, लेकिन इसमें मैनेजमेंट ही नहीं हो पाता है। हफ्ते में एंड में पता चलता है फ्राइडे को कि यार काम ही नहीं पूरा हो पाया। ऐसे में दबाव बढ़ जाता है। महीने के एंड में जितने भी सरकारी कर्मचारी हैं भाई साहब, इनके ऊपर बहुत तनाव होता है। क्यों? काम ही नहीं पूरा, पूरे साल काम ही नहीं करा, अब एंड टाइम पे काम करेंगे। कभी-कभी किसी संगठन में ना बहुत बड़े-बड़े लक्ष्य हो जाते हैं। इसके अलावा कुछ टू डू लिस्ट इतने सारे सब्जेक्ट होते हैं, इतने सारे सब्जेक्ट होते हैं कि उसके लिए टाइम ही नहीं मिल पाता। तो टू डू लिस्ट समझ रहे हो ना, डेली रूटीन के जो टाइम टेबल होता है उसे बोलते हैं। तो हम ये पढ़ रहे हैं कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में टाइम मिसमैनेजमेंट का उस वर्किंग प्लेस पे, उस ऑर्गेनाइजेशन पर क्या इंपैक्ट पड़ता है। तो उस मिसमैनेजमेंट का वर्किंग प्लेस पर यह प्रभाव पड़ता है कि वो अपने जो टाइम पीरियड पर जितना काम करना होता है वो काम नहीं हो पाता है, कार्य पूरी तरीके से नहीं हो पाता है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है भारतीय अदालतों का। भारतीय अदालतों में लाखों मामले, बल्कि मैं आज की डेट में बात करूँ तो करोड़ों मामले क्या हैं, पेंडिंग हैं। उसका रीज़न ये है कि साल साल तक सुनवाई नहीं होती है। सुनवाई शुरू होती है तो साल साल तक सुनवाई होती रहती है, निपटारे हो ही नहीं पाते हैं। टाइम बड़े पैमाने पर क्या होता है, वेस्ट होता है। ऐसे में ये चिंता बनती जा रही है कि देश का लोकतंत्र कहीं खतरे में तो नहीं है, क्योंकि न्यायपालिका में अगर करोड़ों मामले लंबित रह गए तो लोग न्याय के लिए क्यों जाएंगे। तो टू डू लिस्ट तैयार करने में जो लापरवाही होती है, इसकी वजह से कार्य कभी भी पूरा नहीं हो पाता है। ये कार्यस्थल पर सबसे पहला टाइम मिसमैनेजमेंट का प्रभाव है। दूसरा टाइम मिसमैनेजमेंट का दूसरा प्रभाव क्या है कि हमें यही नहीं पता होता कि कार्य की प्राथमिकता को समझ क्या हो, यानी कि हमें यही नहीं पता होता कि किस टाइम पर क्या कार्य करें। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो बहुत ज़रूरी होते हैं और वो महत्वपूर्ण भी होते हैं। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो क्या होता है, ज़रूरी तो होते हैं लेकिन महत्वपूर्ण नहीं होते हैं। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो आवश्यक तो नहीं होते लेकिन अपने प्रदर्शन के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। जबकि कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो आवश्यक भी नहीं होते और महत्वपूर्ण भी नहीं होते, तब भी वो कार्य किए जाते हैं। तो किसी व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन के लिए कितने कार्य होते हैं? चार टाइप के कार्य होते हैं। पहला कार्य कौन सा होता है? जो आवश्यक भी है और ज़्यादा महत्वपूर्ण भी है। दूसरे कार्य कैसे होते हैं? जो जरूरी भी है लेकिन महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जरूरी है, उसका महत्व नहीं है। लेकिन कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो आवश्यक तो नहीं होते लेकिन अपने प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो ना तो आवश्यक होते हैं और ना ही महत्वपूर्ण होते हैं। हालांकि इन चीज़ों के बारे में चैप्टर नंबर 9 में डीपली पढ़ाया जाएगा, लेकिन फिर भी ये देखा गया है कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे कार्य करते हैं कि जो पहले आया पहले किया, यानी कि जो काम आ गया वही कर दो, उसके लिए वो कोई ना प्लानिंग नहीं करते हैं। अगर एक बंदा प्लानिंग के तहत कार्य करे तो उसे प्रॉफिट बहुत ज़्यादा मिलेगा।
परिणाम स्वरूप ये होता है कि कुछ लोग पता है क्या, कम महत्वपूर्ण कार्य पहले ही कर देते हैं और जबकि जो ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्य है वो कर ही नहीं पाते हैं। गवर्नमेंट ऑफिसों में तो खासतौर पर ऐसा बहुत होता है। देखो, हमें ना सबसे पहले ये देखना चाहिए कि हमें किस काम से मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा है। तो जिससे मैक्सिमम प्रॉफिट मिल रहा है, जिससे हमें बड़ा प्रतिफल मिल रहा है, बड़े प्रतिफल का मतलब है मैक्सिमम प्रॉफिट, उस कार्य को हमें पहले करना चाहिए। और जिस कार्य से हमें छोटे प्रॉफिट मिल रहे हैं उसे हमें बाद में करना चाहिए। दूसरी बात पता है क्या है, दोषपूर्ण समय प्रबंधन से कभी-कभी क्या होता है, आवश्यक कार्य पीछे रह जाते हैं। यानी कि अगर हम time management ना करके चलें, टाइम पे वर्क पूरा ना करें, तो पता क्या होता है, कम महत्वपूर्ण कार्य तो कई बार हो जाते हैं, लेकिन अधिक महत्वपूर्ण कार्य हमेशा के लिए रह जाते हैं। परिणामतः क्या होता है, व्यक्ति को नुकसान होता है, ऑर्गेनाइजेशन को नुकसान होता है और देश को नुकसान होता है। तो हम ये पढ़ रहे हैं कि समय का जब हम दोषपूर्ण तरीके से प्रयोग करते हैं, देखो समय पर आप काम कर रहे हो ये जरूरी नहीं है, आप समय पर वो काम कर रहे हो क्या जो समय की ज़रूरत है, तो चीज़ें होगी। एग्जाम्पल देता हूँ, लॉकडाउन के दौरान ना एक व्यक्ति था, उसने ना चक्की लगाई, आटे की चक्की लगाई। उसने सोचा मैं आटा बेचूंगा क्योंकि इसकी डिमांड होगी, लेकिन गवर्नमेंट ने ना फ्री गेहूँ कर दिया। अब जब फ्री गेहूँ कर दिया उसने, गेहूँ गवर्नमेंट ने, तो क्या हुआ, बंदा अब गेहूँ ले रहा है वहाँ पर। अब क्या हुआ, उसका आटा बिका ही नहीं, परिणाम था क्या हुआ, इसकी मिल बंद हो गई। लेकिन अगर वो उसी की जगह मास्क की, मास्क का काम करता, सैनिटाइजर का काम करता, तो शायद वो करोड़पति हो गया होता। तो जी किस टाइम पर किस काम की ज़रूरत है, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो सबसे पहले टू do list में लापरवाही देखी जाती है, कार्यों की प्राथमिकता की लोगों को समझ नहीं होती है, और तीसरी चीज़ यही होती है क्या, गलत समय पर सही काम। और तो देखो गलत समय पर अगर सही काम कराए तो पॉजिटिव वे है, लेकिन सही समय पर गलत काम कर दिया तो यही बड़ी दिक्कत है। इसे बहुत अच्छे से समझेंगे। देखो भाई, हमारे एक डेली रूटीन होता है, और जो हमारे डेली रूटीन होता है इसे हम सुबह, दोपहर और शाम में बांटते हैं। तो कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमें सुबह कर लेने चाहिए और कुछ काम ऐसे होते हैं जो हमें दोपहर बाद करने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम पढ़ रहे हैं तो जो कठिन विषय हैं उन्हें हमें सुबह पढ़ लेना चाहिए। अगर हम कठिन विषयों को सुबह पढ़ लेंगे तो जल्दी समझ में आएंगे क्योंकि हमारा माइंड होगा फ्रेश। और रात में हमें वो काम करने चाहिए जो व्यवहारिक काम होते हैं। इसी प्रकार से जब हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो दोपहर के भोजन से पहले हमें जटिल कार्य करने चाहिए, यानी कि ऑफिस पहुंचते ही सबसे पहले कठिन कार्य करने चाहिए। और जबकि जो वैसे रेगुलर वाले मामले हैं, नियमित मामले हैं, वो दोपहर के बाद निपटाने चाहिए। उसका रीज़न ये होता है जब हम ऑफिस पहुंचते हैं तो उस समय एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, ऊर्जा का स्तर भी अच्छा होता है और हम अच्छे से काम कर सकते हैं। लेकिन दोपहर के बाद खाना खाने के बाद क्या होता है, ऊर्जा का स्तर थोड़ा सा गिर जाता है, नींद सी आती है। लेकिन भारत जैसे देश या अन्य देशों का दुर्भाग्य पता है क्या है, यहाँ पर जाने के बाद तो पहले बैठा जाता है ऑफिस में, गप्पे लड़ाए जाते हैं, कुछ काम किया नहीं जाता, फिर लंच टाइम हो जाता है, लंच टाइम पे मजे लेते हैं और सारे काम दोपहर के बाद टाल देते हैं। ऐसे में दोपहर के बाद जब सारे काम टाल दिए जाते हैं, परिणामतः वो काम पूरी तरीके से नहीं हो पाता। ज़्यादातर जो मीटिंग्स हैं, आधिकारिक बैठकें हैं, जितने भी अधिकारी हैं, ये सारी चीज़ सुबह आयोजित होनी चाहिए, लेकिन ये सारी चीज़ें दोपहर के बाद आयोजित करते हैं। प्रत्येक घंटे की ना अपनी एक लय होती है, हर घंटे का अपना एक रिदम होता है। जो काम आप सुबह जितनी एनर्जी से कर सकते हो वो काम उतनी शाम को एनर्जी से नहीं कर सकते, और जो काम आप जितनी शाम को एनर्जी से कर सकते हो वो सुबह नहीं कर सकते। तो हर घंटे के हिसाब से अपना काम करो ना।
तो अधिकार, क्योंकि पूरे दिन हमारा जो शरीर है वो तरोताज़ा नहीं रहता है, तो ऐसे में जो हमारी ये दोषपूर्ण समय प्रबंधन प्रणाली होती है ना कि हमें किस समय पर क्या काम करना है, ये जब हम इसे नज़रअंदाज करते हैं, जब हम जिस चीज़ पर ध्यान नहीं देते हैं, तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। हालाँकि कुछ लोग इसके अपवाद हैं, कुछ एक्सेप्शनल केस हैं, कुछ अधिकारी ऐसे होते हैं जो हर समय एनर्जेटिक रहते हैं, हर समय तरोताज़ा रहते हैं, वो किसी भी समय अच्छा काम कर सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ ना कुछ ही परसेंट लोग होते हैं, जबकि 99% लोग ऐसे होते हैं जिनके पास ऊर्जा का जो है दिन के अलग-अलग भाग में अलग-अलग तरीका होता है और उन्हें उस चीज़ का उसे वैसे-वैसे प्रयोग करना चाहिए। चौथी चीज़ है टाइम के मिसमैनेजमेंट में कि बहुत सारे लोगों के अंदर ये माना गया कि अगर वो कड़ी मेहनत करेंगे तभी वो सफलता प्राप्त करेंगे, लेकिन आज के टाइम पे ना स्मार्ट वर्क भी बहुत बड़ी चीज़ हो चुका है। किसी भी व्यवसाय में सफलता प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत महत्वपूर्ण है, इससे कोई दो राय नहीं है। कड़ी मेहनत का अर्थ है कि अपने कर्तव्य को हम निभाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा समय उसी में लगाएँ। और एक कहावत भी है, काम जितना कठिन होगा सफलता उतनी अधिक होगी। तो व्यक्तिगत और व्यवसायिक जीवन में कड़ी मेहनत का भुगतान तभी होता है जब व्यक्ति उस मेहनत को बुद्धिमानी से करे और अच्छे से करे और कार्य की जो विशेषताएँ हैं उसमें स्मार्ट वर्क को भी रखें। स्मार्ट वर्क का मतलब यह है कि कार्य को कम समय में पूरा किया जाए और अधिक से अधिक उसमें तकनीक का प्रयोग किया जाए और उससे मैक्सिमम प्रॉफिट हो, लक्ष्य उसके बहुत सारे हों, मल्टी डायमेंशनल चीज़ें ची-, होने होनी चाहिए, कर्मचारी सक्षम होते जाएं। इतना ही नहीं, नौकरियों में जो कार्य की निष्पादन क्षमता है वो लगातार बढ़ती जाए और अच्छे से अच्छे टूल्स का यूज़ किया जाए। यानी कि एक ही काम करना है उसके लिए बहुत सारे टूल्स हैं, लेकिन एक अच्छे टूल्स का प्रयोग करोगे तो काम अच्छे से भी होगा और पता है कम समय में भी होगा। तो एक स्मार्ट वर्क ही आज के टाइम पे आगे बढ़ने की कुंजी है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि एक दोषपूर्ण समय प्रबंधन शैली का क्या इम्पैक्ट पड़ता है और ये किस प्रकार से लोगों को प्रभावित करती है, तो आप ये सारी चीज़ें बताओगे। अब देखो मनोवृत्ति आयाम क्या होता है। अब तक हमने क्या पढ़ा था भाई? अब तक हमने चैप्टर में ये पढ़ा है कि एक वर्किंग प्लेस पर दोषपूर्ण समय प्रबंधन का क्या प्रभाव पड़ता है और उसके लिए उसे क्या करना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे मनोवृत्ति। इसमें हम ये देखेंगे किसी देश की संस्कृति होती ही ऐसी है, किसी देश के लोग होते ही ऐसे हैं जिनके अंदर कार्य करने के लिए ना अंदर से इंस्पिरेशन नहीं होती है, वो प्रेरित ही नहीं होते हैं। तो इसमें सबसे पहला होता है दोषपूर्ण कार्य संस्कृति। अब ये दोषपूर्ण कार्य संस्कृति क्या होती है? तो जैसा कि हमने पढ़ा कि हमारे देश की दोषपूर्ण कार्य संस्कृति क्या है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाल फीताशाही है, समय से जो समय से काम होता नहीं है, सारी चीज़ें देरी से होती हैं जिसकी वजह से पैसा अधिक खर्च होता है, समय की बर्बादी होती है, तालमेल नहीं होती है, लोगों में प्रेरणा नहीं होती है। प्रेरणा की वजह से कर्मचारी क्या करते हैं, जब उनके ऊपर जिम्मेदारी बढ़ती है तो भ्रष्टाचार को बढ़ावा देते हैं। जबकि वैसे क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए काम ही मेरी पूजा और मैं इसे ईमानदारी से करूँगा और इसे टाइम टू टाइम करूँगा। तो कुछ देशों का कल्चर ऐसा होता है जो टाइम टू टाइम करते हैं, टाइम टू टाइम अपडेट रहते हैं और समय से पहले सारी चीज़ें करते हैं, इसलिए वो देश विकसित होते जाते हैं, वो लोग भी विकसित होते जाते हैं। लेकिन जो लोग टालते हैं, जो लोग समय पालन में कमी रखते हैं, उनकी बड़ी दिक्कत होती है। अगला पॉइंट समय पालन की कमी का है।
तो जो लोग अच्छा time management करके रख चलते हैं उसका सबसे बड़ा कारण है समय की पाबंदी। जो लोग समय की पाबंदी को समझते हैं, कार्यालय टाइम पे पहुंचेंगे, कहीं पर भी जाना होगा टाइम पर पहुंचेंगे, काम टाइम पर शुरू करेंगे, कोई भी परियोजना होगी वो टाइम पर शुरू होगी, आधिकारिक बैठ के टाइम पर शुरू होंगी और टाइम पर ही खत्म होंगी। सार्वजनिक बस देख लो आप, ट्रेन देख लो, हवाई उड़ानें देख लो, स्कूल खुलने का समय देख लो, कक्षा के संचालनों का समय देख लो, जितने भी शिक्षण संस्थान है उसमें शिक्षक और छात्र की उपस्थिति देख लो, डॉक्टर और मरीज की बात कर लो, ये सारे काम time management पर ही हैं। टीवी पर जितने भी सीरियल आते हैं, फिल्में आती हैं, उनका भी एक टाइम सेट होता है, तभी तो वो बंदे से कनेक्टिविटी कर पाते हैं। लेकिन पता है क्या दिक्कत है, दुर्भाग्य क्या है, भारत में ना समय पालन में कमी है। हर एक बंदा ना ऑफिस लेट पहुंचता है, खासतौर पर सरकारी कार्यालयों में। विद्यालयों में छात्र तो पहुंच जाते हैं, शिक्षक ही नहीं पहुंच पाते हैं, फिर बहाना बनाते हैं क्या जाम लग गया। इसी प्रकार से जो एम्प्लॉय वो घर से लेट निकलता है और फिर गाड़ी तेज चलाता है, रास्ते में एक्सीडेंट जैसी घटनाएं घट जाती हैं। तो भारत में समय पालन की उत्कृष्ट नहीं है। समय पालन में सिर्फ बैंक, बीमा कंपनियां, स्कूल और बड़े अस्पताल, कॉर्पोरेट सेक्टर ही चलते हैं। लेकिन बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ समय पालन का पूरा तरीके से प्रयोग नहीं होता है। देर से आने वाले लोग समय की चोरी करते हैं और पता है निर्धारित समय से पहले ही अपना कार्यालय भी छोड़ देते हैं। टेलर महोदय, जिन्होंने इसके बारे में एक बहुत बड़ा सिद्धांत भी दिया था, उन्होंने ये देखा था कि कार्य निष्पादन करने में कमी क्यों आ रही है, कार्य करने में कमी इसलिए आ रही है लोग अपने समय का पालन नहीं कर रहे हैं। तो समय का पालन ना करने का एक बहुत हानिकारक प्रभाव पड़ता है। एक तो काम पूरा नहीं हो पाता, लोग लापरवाह हो जाते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को समझ नहीं पाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन सही से नहीं चल पाता है, देश भी नहीं चल पाता है और तालमेल कम हो जाता है। परिणाम ये होता है कि चीज़ों का पतन हो जाता है। तो यहाँ से जो चैप्टर में प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो ये पूछे जा रहे हैं कि कार्य अभिविन्यास पर कर्मचारियों कार्य निष्पादन को किस प्रकार से time management प्रभावित करता है। तो वो जो आपको वह सारी हेडिंग पढ़ाई थी मैंने, कौन कौन सी गलत समय पर सही काम करना, स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क, इसके साथ साथ टू do list और कार्यों की प्राथमिकता की समझ। और अगर समय पालन ना होने पर काम के माहौल पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, तो वो मैंने अभी अभी आपको पढ़ाया है। इस चैप्टर इस चैप्टर के इस भाग में हम इतना ही रखते हैं क्योंकि ये चैप्टर बहुत लेंथी है। आगे हम कार्यात्मक शैली के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन इस चैप्टर के पार्ट टू में। तो तब तक के लिए आप मुझे विश्राम दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को शेयर भी करो और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करो, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी ज़रूर करो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।